नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Anurag और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। सो फाइनली गाइस, इस वीडियो में बात करने वाले हैं नई Mahindra XUV 3XO के सभी वेरिएंट्स के बारे में। सबसे पहले बेस वेरिएंट के फीचर्स की बात करें तो बेस वेरिएंट के अंदर आपको टायर्स के अंदर यहाँ पे कोई भी अलॉय व्हील नहीं प्रोवाइड करवाए गए हैं। आपको स्टील रिम के साथ में व्हील कवर जरूर प्रोवाइड करवाए गए हैं। ऑल फोर टायर्स के अंदर आपको डिस्क ब्रेक वो इस बेस वेरिएंट के अंदर देखने को मिल जाएंगे। ऊपर की ओर बात करें तो रूफ रेल्स भी आपको इस बेस वेरिएंट में Mahindra ने नहीं प्रोवाइड करवाई हैं। एंड एंटीना की बात करें तो टॉप एंड के अंदर भी नॉर्मल एंटीना आता है एंड इस बेस वेरिएंट के अंदर भी आपको नॉर्मल एंटीना वो प्रोवाइड करवाया गया है। अंदर की ओर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम इस बेस वेरिएंट के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। सामने की ओर बात करें तो आपको सिंगल टोन ब्लैक कलर के अंदर जो फ्रंट बम्पर वो प्रोवाइड करवाया गया है एंड रियर के अंदर भी आपको सिंगल कलर का ब्लैक कलर का बम्पर है वो देखने को मिल जाएगा, डुअल टोन नहीं मिलने वाला है। लाइट्स की बात करें तो हेलोजन के अंदर आपको लाइट इस बेस वेरिएंट के अंदर मिलने वाली है। बहुत ही कम फीचर इस बेस वेरिएंट के अंदर आपको मिलने वाले हैं। सेकंड बेस वेरिएंट की बात करें तो इस बेस वेरिएंट में कई सारे चेंजेस वो किए गए हैं। सबसे बड़ा टायर्स को लेकर किया गया है, आपको यहाँ पे स्टाइल व्हील मिलने वाले हैं। ये भाई अलॉय व्हील नहीं है, ये स्टील रिम व्हील ही है, लेकिन इनकी डिजाइन ऐसे कर दिए गए है कि ये अलॉय व्हील जैसे वो नजर आते हैं। एंड सामने की ओर बात करें तो इस सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर आपको यहाँ पे DRL वो कंपनी प्रोवाइड करवा रही है, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। एंड इस सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर आपको छोटी सी सनरूफ भी वो प्रोवाइड करवाई जा सकती है, जो एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी इस वेरिएंट को बना देगी। एंड रियर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको वाइपर पोस्ट डिफॉगर तो इस बेस वेरिएंट के अंदर नहीं मिलेगा, लेकिन आपको नीचे की ओर डुअल टोन बम्पर वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। एंड सामने की ओर भी आपको डुअल टोन बम्पर वो देखने को मिल जाएगा। इंटीरियर के अंदर आपको फैब्रिक सीट्स जैसे फीचर वो मिलने वाले हैं। एंड जो टीएफटी डिस्प्ले वगैरह ये भी आपको मोनोक्रोम के अंदर मिलने वाली है। अब बात करें टॉप एंड वेरिएंट की तो टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको कई सारे बड़े चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। सबसे बड़ा टायर्स को लेकर किया गया है, यहाँ पे आपको डुअल टोन अलॉय व्हील वो प्रोवाइड करवाए गए हैं। ऑल फोर टायर्स के अंदर आपको डिस्क ब्रेक वो देखने को मिल जाएंगे। साइड की ओर से बात करें तो Mahindra की आप इस Mahindra XUV 3XO के अंदर कोई सा वेरिएंट ले लेना, सभी वेरिएंट के अंदर आपको ORVM पे टर्न इंडिकेटर वो देखने को मिल जाएंगे। एंड ब्लैक कलर का ORVM आपको प्रोवाइड करवाया गया है। आप कोई सी भी कलर की गाड़ी लेना, लेकिन आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग के अंदर ORVM वो मिलने वाला है। बेस वेरिएंट के अंदर आपको ये एडजस्टेबल नहीं मिलने वाले हैं, आपको हाथ से फोल्ड एंड फोल्ड वो करने पड़ेंगे। टॉप एंड के अंदर आपको फुल इलेक्ट्रिक ये ORVM वो मिलने वाले हैं। ऊपर की ओर बात करें तो आपको रूफ रेल्स वो इस टॉप एंड वेरिएंट के अंदर देखने को मिल जाएगी। साथ ही यहाँ पे आपको बड़ी सारी पैनारोमिक सनरूफ हो इस बार Mahindra ने प्रोवाइड करवाई है। सेगमेंट में सबसे बड़ी सनरूफ है वो Mahindra इस गाड़ी के अंदर प्रोवाइड करवा रही है। ब्रेजा और नेक्सॉन या फिर Hyundai Venue जैसी गाड़ियाँ इनके अंदर आपको छोटी सनरूफ वो प्रोवाइड करवाई जाती है। सामने की ओर बात करें तो आपको फुली LED हेडलैम्प वो मिलने वाले हैं। एंड जो फ्रंट का बम्पर है ये डुअल टोन मिलने वाला है। रियर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आप आपको वाइपर वॉश डिफॉगर वो टॉप एंड वेरिएंट के अंदर Mahindra ने प्रोवाइड करवाया गया है। एंड जो आपको डुअल टोन बम्पर वो देखने को मिल जाएगा। इंटीरियर में बड़े बदलाव इस गाड़ी के अंदर किए गए हैं। टॉप एंड वेरिएंट के अंदर यहाँ पे आपको 10 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा। डिजिटल आपको MID provide करवाई गई है। लेदर स्टीयरिंग देखने को मिल जाएगा। Ventilated seat, leatherette seat, rear AC vents feature इस गाड़ी के अंदर प्रोवाइड करवाए गए हैं। एंड टॉप एंड से एक नीचे वाला वेरिएंट है, यहाँ पे आपको I I I R V M है वो आपको मैनुअल मिलने वाला है, जबकि टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको ऑटोमेटिक I R V M है वो प्रोवाइड करवाया गया है। इस गाड़ी की most value for money variant की बात करें तो ये वाला सेकंड बेस वेरिएंट भाई most value for money variant है। इसके अंदर आपको कंफर्ट और कन्वीनियंस के सारे फीचर वो प्रोवाइड करवा दिए हैं। तो गाइस मिलते हैं इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए take care and bye bye. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।